Bihar board inter admission 2024 के तहत जो भी विद्यार्थी ग्यारहवीं में नामांकन लिए थे और पहली मेरिट लिस्ट का वेट कर रहे थे उनका पहली मेरिट लिस्ट कब आएगा, तो पहली मेरिट लिस्ट में जो भी छात्रों का नाम आया है उनको उनके स्कूल भेजा गया है मेरिट लिस्ट, यानी जिस स्कूल में आपका नामांकन होगा उस स्कूल में आपका मेरिट लिस्ट भेजा गया है। तो जाने किस स्कूल में आपका जो है नामांकन यहाँ पे होने जा रहा है, किस छात्र को कौन सा स्कूल मिला है एडमिशन के लिए। पहली मेरिट लिस्ट अब छात्र का डाउनलोड करने की प्रक्रिया जो है वो यहाँ पे शुरू होगी। तो बिल्कुल ध्यान से देखेंगे कि कब आप मेरिट लिस्ट डाउनलोड करेंगे और कैसे आपको पता चलेगा यानी किस स्कूल में जाकर आपको एडमिशन लेना है और कौन सा स्कूल जो है छात्र छात्राओं को यहाँ पे मिला है। बिहार बोर्ड का इंटर एडमिशन ग्यारहवीं नामांकन का पहली मेरिट लिस्ट अब होगा जारी। छात्र इस तरीके से डाउनलोड कर पाएंगे मेरिट लिस्ट। साथ ही साथ मेरिट लिस्ट के तहत जो है सभी जिलों का लिस्ट जो है वो आपके स्कूल में भेजा गया है। और यहाँ पे आप सभी छात्र छात्राओं को बता दें कि एडमिशन के लिए आपको इंटीमेशन लेटर जो है वो यहाँ पे डाउनलोड करना होगा मेरिट लिस्ट के साथ। तो जानेंगे पूरी प्रक्रिया कि इस बार जो एडमिशन जो है वो किस तरीके से चलेगा, जो भी छात्र का मेरिट लिस्ट में नाम होगा वो किस तरह से मेरिट लिस्ट देख पाएंगे, कौन सा स्कूल आपको मिला है। यहाँ पे जो मेरिट लिस्ट के साथ इंटीमेशन लेटर की बात की गई है, तो मेरिट लिस्ट के साथ इंटीमेशन लेटर आपको कैसे डाउनलोड करना है, कौन कौन सा डॉक्यूमेंट जो है वो स्कूल में आपको अलग से लेकर जाना है, जिस स्कूल में मेरिट लिस्ट में नाम आएगा उस स्कूल में कौन से डॉक्यूमेंट्स लेके जाने हैं, कितने पैसे लेकर जाने हैं, सारी प्रक्रिया यहाँ पे समझ लीजिए, क्योंकि इलेवन की नामांकन की बारी यहाँ गई है। आप लोग का पहली मेरिट लिस्ट आपके स्कूल भेजा गया है नामांकन के लिए। अगर आप पूरी प्रक्रिया नहीं करेंगे तो आपका एडमिशन यहाँ पे रद्द हो जाएगा और फिर आपका पहली मेरिट लिस्ट के तहत जो है नामांकन कैंसिल कर दिया जाएगा। तो बिल्कुल ध्यान से देखेंगे कि किस तरह से आपको पहली मेरिट लिस्ट डाउनलोड करना होगा, किस दिन आपको स्कूल में जाके एडमिशन कराना होगा और पहली मेरिट लिस्ट के बारे में क्या कहा गया है, बिल्कुल ध्यान से यहाँ पे देखेंगे सभी। सबसे पहले बात कर ले कि बिहार बोर्ड इलेवेंथ का जो पहली मेरिट लिस्ट है उसमें जो आप ऑनलाइन फॉर्म भरने के टाइम कम से कम 10 स्कूल और 20 स्कूल का जो चयन करने का मौका दिया गया था, तो जो भी आप स्कूल चयन किए थे, ठीक है, साफ साफ देखिए यहाँ पे बोला गया है कि जो टॉप थ्री स्कूल का चयन आपके द्वारा किया गया था, ठीक है, क्योंकि आपने वहाँ पे 10 स्कूल का चयन किया था, लेकिन जो टॉप थ्री स्कूल का चयन किया गया था उसमें बिहार बोर्ड पहली मेरिट लिस्ट जो जारी कर रही है उसमें कटअप के अनुसार पहली मेरिट लिस्ट में छात्र छात्राओं का नाम डाला गया है। अगर आपका टेंथ का मार्क्स, यानी टेंथ में जो आपका मार्क्स आया था, जो पहली मेरिट लिस्ट में जो आपने टॉप थ्री स्कूल चुने हैं उनके मार्क्स के कटअप के बराबर है, तो आपको वही तीन स्कूल में से पहला वाला स्कूल जो है वो आपको यहाँ पे मिलेगा। यानी जैसे मान लीजिए किसी का दसवीं में 60 परसेंट मार्क्स है। 60 परसेंट कहने का मतलब कि आपका दसवीं में मान लीजिए किसी का 300 नंबर है और वहाँ पे जो टॉप थ्री स्कूल चयन किए थे उसमें से पहले स्कूल का अगर मार्क्स जो है वो आपका 290 रह गया, 300 रह गया या दो सौ पंचानवे रह गया, तो आपको पहला स्कूल जो है वो यहाँ पे पहली मेरिट लिस्ट में मिल जाएगा। लेकिन अगर आपका सेकेंड स्कूल में उतना नंबर आ रहा है आपके मैट्रिक मार्क्स के बराबर, तो सेकेंड स्कूल में आपका जो है वो यहाँ पे नाम जो है एडमिशन होगा। लेकिन जो छात्र सेम स्कूल में पढ़ते थे, जैसे मान लीजिए कि दसवीं में जो आपका स्कूल था, टेंथ में जो आपका स्कूल रहा था, अगर उसी स्कूल में आप इलेवेंथ के लिए ऑनलाइन अप्लाई किए हैं तो आपका उसी स्कूल में एडमिशन होगा, आपका स्कूल चेंज नहीं हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पे देख लीजिए, ये तो समझ गए कि किसको कौन सा स्कूल मिला, किस दिन से आपको स्कूल में जाके एडमिशन लेना होगा, इंटीमेशन लेटर आपको डाउनलोड करना होगा, ठीक है। वो कैसे डाउनलोड होगा, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स अलग से लगेंगे, पैसा कितना लगेगा, पूरी जानकारी देखिएगा। कब मेरिट लिस्ट आएगा वो भी जानेंगे, कैसे आपको मेरिट लिस्ट डाउनलोड करना है सब कुछ जानेंगे इसी वीडियो में। सबसे पहले जान लीजिए कि एडमिशन के टाइम जो है कौन कौन सा डॉक्यूमेंट्स जो है वो आपको स्कूल लेकर जाना होगा। अगर कोई भी एक डॉक्यूमेंट्स की कमी रहेगी तो आपको स्कूल में एडमिशन नहीं होगा और फिर आपको प्रॉब्लम हो जाएगी। तो बिल्कुल ध्यान से यहाँ पे देख लीजिएगा, थोड़ा सा भी स्किप नहीं कीजिएगा। सबसे पहले एडमिशन फॉर्म, यानी कि इसको नॉर्मल भाषा में समझ लीजिए कि जो आप लोग ऑनलाइन अप्लाई किए थे, ठीक है, उसमें जो आप प्रिंट आउट निकाले थे वो प्रिंट आउट का ओरिजिनल और फोटो कॉपी आपको लेकर जाना है। इसके साथ ही साथ एक इंटीमेशन लेटर होगा, जो पहली मेरिट लिस्ट में आपका नाम आएगा तो उसमें आपको एक इंटीमेशन लेटर दिया जाएगा, वो आपको डाउनलोड कैसे करना है मैं बताऊंगा, वो भी आपको लेकर जाना है, ठीक है। उसके बाद टेंथ मार्कशीट, टेंथ का मार्कशीट अगर आपके पास ओरिजिनल नहीं मिला है तो जो आप रिजल्ट चेक करने के टाइम में जो आप प्रिंट आउट निकाले थे वो आपका मार्कशीट का फोटोकॉपी आपको लेकर जाना है। एडमिट कार्ड दसवीं का आपको चाहिए। पासपोर्ट साइज फ़ोटो ऑनलाइन करने के टाइम में जो आप फ़ोटो लगाए थे वही फ़ोटो कम से कम आपको सात से आठ पीस जो है वो आपको स्कूल में लेकर जाना होगा, ठीक है, कम से कम सात से आठ पीस। उसके बाद जाति प्रमाण पत्र ऑनलाइन करने के टाइम में जो जाति आप डाले थे, मान लीजिए कोई डाला था ओबीसी, कोई डाला था ईबीसी, कोई एससी था, कोई एससी था या एसटी था, तो जो जाति आप डाले थे जनरल को छोड़कर वो जाति का प्रमाण पत्र आपको लेकर जाना होगा और उसका फोटो कॉपी भी लेकर जाना होगा। ध्यान रखेंगे सिर्फ फोटो कॉपी नहीं, ओरिजिनल के साथ साथ फोटो कॉपी लेकर जाइए, क्योंकि ओरिजिनल दिखाने के लिए बोला जाएगा और फोटो कॉपी वहाँ पे आपका जमा हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद अगर आपका स्कूल चेंज हो रहा है, यानी दसवीं में कोई और स्कूल था और ग्यारहवीं में कोई और स्कूल में आपका नामांकन हो रहा है, तो जहां से आप दसवीं पास किए थे वहां से टीसी, टीसी नॉर्मल भाषा में टीसी बोलते हैं आप लोग, ऐसे उसको एसएलसी बोला जाता है, स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट, यानी स्कूल परित्याग प्रमाण पत्र जो है वो आपको वहाँ पे लेकर जाना होगा। ठीक है, जहाँ से आप दसवीं पास किए वहाँ से ले लीजिएगा अगर आपका स्कूल चेंज है तो। मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी वही आपको डालना है जो आप ऑनलाइन के टाइम में डाले थे। इससे क्या होगा कि स्कॉलरशिप में आपको दिक्कत नहीं होगा। इसलिए इसका जब आप डालें तो सही सही डालिएगा और अभी अभी से लेकर इंटर एडमिशन तक अपना मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी चेंज नहीं कीजिएगा जब तक आप ट्वेल्थ पास ना कर जाए। इस चीज़ का ध्यान रखिएगा मोबाइल नंबर ईमेल आईडी डालते के समय, नहीं तो बाद में जब ट्वेल्थ पास करेंगे तो स्कॉलरशिप लेने में दिक्कत हो जाएगी। ठीक है, तो ये सभी डॉक्यूमेंट्स आप लोग रेडी रखिएगा। अब जान लेते हैं कितना पैसा लगेगा। तो जो आप ऑनलाइन करने के टाइम में जो रजिस्ट्रेशन चार्ज लगा था वो सिर्फ आपका रजिस्ट्रेशन चार्ज था, अब एडमिशन फ़ी लगेगा। एडमिशन फ़ी की बात करें तो वो आपके स्कूल पे डिपेंड करेगा कि कितना आपका फ़ी लगे, लेकिन फिर भी आपका एवरेज बात कर ली जाए कि एवरेज आपको कितना पैसा लेकर जाना है ताकि आपको घर वापस ना आना पड़े पैसे के लिए। तो पैसे की बात करें तो एवरेज जो है आपका पैसा लगेगा वो 2500 के आसपास लगेगा। 2500 के प्लस या 2500 प्लस माइनस आपको लगेगा। तो 2500 के आसपास आपको पैसा जो है वो आपको स्कूल में लेकर जाना होगा और ये सारे डॉक्यूमेंट जो अभी मैंने बताए ये आपको लेकर जाना होगा। अब बात करें कि पहली मेरिट लिस्ट कैसे चेक करेंगे। लिस्ट में नाम देखने के लिए, इंटीमेशन लेटर डाउनलोड करने के लिए किस स्कूल में क्लास जाना है, इसके लिए सीधे आपको बिहार नोटिस डॉट इन जो है वो यहाँ पे देखना होगा। तो बिहार नोटिस डॉट इन में सीधे आपको लेकर जाता हूँ, पूरी प्रक्रिया यहाँ पे समझ लीजिए। अब जो है एडमिशन में पूरा बदलाव कर दिया गया है क्योंकि सोमवार से आपको जो है क्लास करने भी आपको जाना होगा स्कूल में। तो यहाँ पे एडमिशन पे आप क्लिक करेंगे, एडमिशन पे क्लिक करेंगे तो 11th admission पे जाएंगे और अभी जो यहाँ पे नोटिस जारी किया गया उस नोटिस पे आपको लेकर चलते हैं। तो ध्यान से पूरी वीडियो यहाँ पे देखिएगा कि मेरिट लिस्ट और इंटीमेशन लेटर जो है वो अब यहाँ पे आपको चेक करना होगा। ठीक है, यहाँ पे देखिए बोला गया है कि 18 मई से स्कूल में जाकर क्लास करना होगा, इसके लिए बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने नोटिस भी जारी कर दिया है। ठीक है, तो यहाँ पे देखेंगे कि आगे यहाँ पे क्या बोला गया है कि अब क्योंकि यहाँ पे आज यहाँ पे शनिवार है तो सोमवार से आपको जो है वो ग्यारहवीं में कक्षाएं जो है संचालित करने का निर्देश दिया गया है। यानी सोमवार से ग्यारहवीं कक्षाएं संचालित होगी। आज आप स्कूल वहाँ पे विजिट कर सकते हैं 18 मई से। ठीक है, कि जहाँ आप दसवीं में पढ़ाई किए थे उस स्कूल में ग्यारहवीं की क्लास चल रही या नहीं चल रही है। अगर जहां से आप दसवीं की पढ़ाई किए थे वहां अगर ग्यारहवीं की क्लास चल रही है तो आपको उसी स्कूल में क्लास करने जाना होगा जहां से आपने दसवीं की पढ़ाई की थी। लेकिन कोई छात्र जो स्कूल चेंज किया है तो स्कूल चेंज किया है तो उसका मेरिट लिस्ट में स्कूल बदलेगा, तब आपको दूसरे स्कूल में जाकर क्लास करना होगा। लेकिन फिलहाल जहां से दसवीं पास किए थे उस स्कूल में जाकर आपको क्लास करना है। यहाँ पे छात्र जो है वो अपना इंटीमेशन लेटर और मेरिट लिस्ट जो है वो यहाँ पे डाउनलोड कर पाएंगे। लेकिन ध्यान देंगे क्लास जो है वो हर हाल में सोमवार से करना होगा, ठीक है। और उसके बाद जो है वो आप यहाँ पे मेरिट लिस्ट और इंटीमेशन लेटर पे क्लिक करके अपना रेगुलर चेक करते रहेंगे कि जैसे ही आपका यहाँ पे नाम आ जाएगा कि अलग स्कूल में आपका नाम आ गया है तो फिर अलग स्कूल में जाके आपको क्लास करना होगा। फिलहाल मंडे से आपको जो है यहाँ पे सेम स्कूल में जाकर क्लास करना है और जो छात्र सेम स्कूल पे जाके क्लास करेंगे उसका ही एडमिशन जो है वो वहाँ पे लिया जाएगा। तो इस लिंक पे आके आप अपना कटअप भी देख पाएंगे कि क्या कटअप जो है वो यहाँ पे रहने वाला है। यानी सेम स्कूल में कोई यहाँ पे जिसका एडमिशन होगा, ठीक है, उसमें क्या कटअप रहेगा और जो अलग स्कूल जो चूज कर लिए हैं स्कूल चेंज करने के ऑप्शन पे जाकर जो नहीं किए हैं वो कर सकते हैं बीस मई तक, और जो कर लिए हैं उनका कटअप क्या रहेगा वो ध्यान से, ठीक है, इस लिंक पे आके आप लोग देख लीजिएगा। और ठीक है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया, वीडियो सभी तक शेयर कर दीजिए। Thanks for watching this video. और यहाँ पे व्हाट्सएप ग्रुप, टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दिया गया है, जरूर से ज्वाइन कर लीजिएगा।